नमस्कार, बहुत स्वागत है jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. दिन की शुरुआत नए स्वरूप से, नए प्रारूप से, नए अवरूप से, नई धारणा से, नई उम्मीद, नए जोश के साथ। पूरा दिन किस प्रकार से आपका व्यतीत होने वाला है, दिन को शुभ करने के लिए क्या उपाय करना चाहिए, कैसे आप कुछ विशेष में भी विशेष प्राप्त कर सकते हैं, एक ऊंचाई को छू सकते हैं, एक गहराई को नाप सकते हैं आपके ज्योतिष विज्ञान के माध्यम से। पूरी जानकारी हम आपको देंगे। आइए शुरुआत करते हैं jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि लग चुका है। चंद्रमा मेष में आज, नक्षत्र अश्विनी और योग रहेगा ब्रह्मा। तदनुसार दिनांक 6 फरवरी दिन रविवार। रविवार को राहु काल का समय शाम साढ़े चार से छः और गुलिक काल दोपहर तीन से साढ़े चार। राहु काल नए और शुभ काम को मना करता है और गुलिक काल कहता है कि जो चाहे आप कर लें, हर काम आपके बनते चले जाएंगे। आज का AstroQuiz हम आपको बताएंगे। AstroQuiz की बारे में आपको बस ये जानकारी हम आपको देना चाहेंगे। मान लीजिए अगर आप नए हमसे जुड़े हैं, एक हम ज्योतिष अध्यात्म से जुड़ा हुआ प्रश्न करते हैं जिसका सही उत्तर आपको देना होता है। हम चार विकल्प देते हैं। सही उत्तर के साथ आपको अपनी दो फोटोग्राफ, एक हाफ और एक फुल भेजना होता है। अगर आप भाग्यशाली बनते हैं, आपका उत्तर सही होता है, शॉर्टलिस्ट होते हैं और फिर सेलेक्ट होते हैं, तो हम आपको कॉल करेंगे आपके दिए गए नंबर पर और आपसे किसी के बारे में भी, एक कुंडली के बारे में निःशुल्क विश्लेषण करेंगे, जिसको हम कल के कार्यक्रम में, कार्यक्रम के ही दौरान पब्लिश करेंगे। आपकी हमारी ऑडियो क्लिप और आपका हमारा तस्वीर और कल के प्रश्न का उत्तर चलाया जाएगा। आइए शुरुआत करते हैं अब आज की भविष्यवाणी की।
मेष राशि, शिक्षा के लिए आप सफल हो रहे हैं, हर रुकावट से बाहर निकलेंगे। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। आज धन की स्थिति बहुत अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर पर थोड़ा सा कुठाराघात है, प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। सरकारी क्षेत्र अनुकूल रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में हर प्रकार की शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच सौहार्द बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। आज अलगाव की उम्मीद बन सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है तो आज किसी जरूरतमंद को जल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना। शुभ रंग आज हरा, भाग्य प्रतिशत 51। वृषभ राशि, समय बहुत अनुकूल है, शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है, पढ़ाई पूर्ण होगी। व्यापार में कष्ट मिलेगा, बिजनेस को लेकर सावधान रहें। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल रहेगा, चिंताओं से मुक्ति देगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में सकारात्मकता है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सौहार्द रहेगा। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ी सी मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ राशि वालों को? उल्टी हथेली पर थोड़ा सा जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत 59, उनसठ। मिथुन राशि, समय अनुकूल रहेगा, शिक्षा में सुधार होगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से अवरोध खत्म होंगे। प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन होगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार होगा, शादी की चर्चा कर लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज प्रयोग के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए ओम गं गणपतये नमः, माँ दुर्गा को प्रणाम करना है, मंत्र गणेश का भार जपना है। बुद्धि और शक्ति का सम्मिश्रण रहे। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। आसमानी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। भैया कर्क राशि, पढ़ाई में अव्वल आएंगे, शिक्षा बहुत अच्छी चलेगी। व्यापार भी अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर पर थोड़ा सा कुठाराघात हो रहा है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल रहेगा, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में स्थिति दिक्कत कर रही है, लव लाइफ में कुछ न कुछ समस्या बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंख की समस्या होगी, पेट और लीवर की भी प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करें आज कर्क राशि वाले? आज शिवलिंग पर शहद का अभिषेक कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। गुलाबी रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, दिनांक 6 फरवरी, पढ़ाई में तो बहुत टॉप करेंगे, शिक्षा में खूब मन लगेगा और काम भी बनेगा। व्यापार की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, बिजनेस में समस्याएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, नौकरी में प्रमोशन होगा, वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकेगी। आज गवर्नमेंट सेक्टर वाले किसी विशेष मैटर पर, मुद्दे पर बहस करेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में सिंह राशि वालों को आज बैक की प्रॉब्लम, आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? उल्टी हथेली पर थोड़ा सा सरसों का तेल लेकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत तिरसठ, सिक्सटी थ्री। कन्या राशि, पढ़ाई के लिए बहुत सकारात्मक समय है, शिक्षा बहुत अच्छी है, मुश्किलों का हल निकलेगा। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस में फंसेंगे आप, परेशानियां बढ़ेंगी। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, अवसर बड़े मिलेंगे, चिंताओं से मुक्ति देगा। सरकारी क्षेत्र में परिस्थितियों से आप जूझकर आगे बढ़ जाएंगे, प्रमोशन की स्थिति बनेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ आप पर भारी पड़ रहा है, कुछ न कुछ समस्याएं बढ़ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट और लीवर की प्रॉब्लम आज परेशान करेगी। कन्या राशि वालों को प्रयोग क्या करना चाहिए? ओम दुम दुर्गायै नमः। सात बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। ग्रे कलर शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। 6 मार्च तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए परिस्थितियां बहुत पक्ष में हैं, बड़े अवसरों की प्राप्ति होगी, मुश्किलों का हल निकलेगा, पढ़ाई में पूर्णता आएगी, मित्रों का साथ। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस में स्थिति सुधर नहीं रही, चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा है, प्रमोशन देगा, यात्रा का सुखद अनुभव होगा। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर सोच समझकर फैसला लीजिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में उलझन बढ़ेगी, अचानक से समस्याएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए तुला राशि वालों को?
उल्टी हथेली पर शुद्ध देशी घी रखकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। सरसों के पौधे के नीचे भी डाल सकते हैं, तुलसी के नीचे, पीपल के नीचे। क्या नहीं करना है आज, उम्मीद नहीं रखनी किसी से। बैंगनी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, अनुकूल अवसर है, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में लाभ भी होगा। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस को लेकर के सावधान रहे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, परिस्थितियां आपके पक्ष में है। दाम्पत्य जीवन ठीक स्थिति में नहीं है, उलझन बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए आज? भगवान गणेश को प्रणाम करके एक दूर्वा उनको अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत बावन। धनुराशि, पढ़ने में बहुत सफलता मिलेगी, व्यापार भी अच्छा चलेगा। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा मुश्किल देगा, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में अनुकूलता है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत प्रभावी रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, चिंताएं बढ़ रही हैं। शादी की चर्चा मत करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम, खांसी की शिकायत और किडनी की समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर किसी जरूरतमंद को आज हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। बैंगनी रंग की शुभता में छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, दिनांक छह फरवरी। पढ़ाई तो क्या पूछना है, आज खूब मन लग रहा है। और सबसे बड़ी चीज कि आज बहुत ताज़ा महसूस करेंगे, शिक्षा में बहुत समर्पित रहेंगे। व्यापार तकलीफ दे रहा है, बिजनेस की स्थिति में ठीक नहीं लग रहा है। प्राइवेट सेक्टर गजब का अनुभव देगा। प्राइवेट सेक्टर में लाभ भी हो रहा है, धन की स्थिति भी सुधर रही है। सरकारी क्षेत्र उलझन में रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए ठीक स्थिति में नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ कुछ पुरानी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। ससुराल से रिश्ता मधुर होगा, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ में सुधार होगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। लेकिन स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार माँ दुर्गा की इस खास मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है आज? दक्षिण दिशा की यात्रा नहीं करनी है। नीला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। छह फरवरी कुंभ राशि, पढ़ाई के लिए टॉप टाइम है आज। मित्रों के साथ बहुत अच्छे से शिक्षा में मन लगाएंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा है, अनोखा है।
बाधाओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, उलझने बढ़ सकती है। सरकारी क्षेत्र में सब प्रकार की शुभता है। गवर्नमेंट सेक्टर बिल्कुल टॉप ऑन टॉप जाएगा। दाम्पत्य जीवन उलझन दे रहा है, उठापटक रहेगा, परिस्थितियां पक्ष में नहीं है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता रहेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज घुटना, आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। कुंभ राशि, उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को नमक दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को ताना नहीं मारना है। स्लेटी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई तो अच्छी चलेगी ही, शिक्षा में कोई दुराव नहीं आएगा, मन बहुत अच्छे से लगेगा। व्यापार की स्थिति ठीक नहीं है, समस्याएं फंस सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता रहेगी। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर थोड़ा सा प्रमोट करेगा, शुभता मिलेगी, लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ उलझन दे रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? माँ दुर्गा को प्रणाम करके लाल तिलक अपने कंठ पे लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज बताने नहीं है किसी को। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत इकसठ, इकसठ, लाभ मिलेगा। आइए बढ़ते हैं आगे और अब जानते हैं आज का AstroQuiz. आज का प्रश्न, नमक में किस ग्रह का संबंध जुड़ा हुआ है? नमक से किस ग्रह का संबंध जुड़ा है? नमक में किस ग्रह का वास है? विकल्प है आपके ए मंगल, बी राहु, सी सूर्य, डी शनि। सही उत्तर दिए गए नंबर पर तुरंत भेजिए और बनिए भाग्यशाली विजेता। कल कभी भी आप हमसे इसी कार्यक्रम में जुड़ के बतियाते मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज के लिए विशेष भाग्याक्षर। मेष च, वृषभ मा, मिथुन छ अक्षर, कर्क वा, सिंह घ अक्षर, कन्या ध तुला द अक्षर, वृश्चिक ग धनु क अक्षर, मकल मकर ल अक्षर, कुंभ रा मीन वा अक्षर। यही है शुभ भाग्याक्षर जो सादे चौकोर कागज पर लाल रंग वाले इंक की कलम से लिखकर अपने पास रखना होता है। अब आज की सक्सेस की किसी पौधे के नीचे एक टुकड़ा लाल कपड़े का रख दीजिएगा, बस। अब आज का आयुष्मान भव, दिनांक 6 मार्च को पैदा हुए लोगों का आयुष्मान भव। शुभकामनाएं। सबसे पहले तो किसी जरूरतमंद को खाना खिला के विद्यार्थी को स्टेशनरी आदि का दान करना है, copy, pencil, rubber, geometry box आदि ये सामग्री। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है 6 मार्च को, शुभकामनाएं। पीपल की 3 परिक्रमा करके जरूरतमंद को खाना खिलाना है और किसी विधवा महिला को दवा का दान करना है। मित्रों, ये तो रहा आज का पूरा अंक। अब बारी आ गई है कल पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर बताने की और उस भाग्यशाली दर्शक या दर्शिका से बात करने की। तो भैया, कल हमने आपसे प्रश्न किया था कि चर्म रोग का कारक ग्रह कौन सा है। विकल्प थे शुक्र, बी शनि, सी बुध, डी सूर्य। सही उत्तर है सी बुध। जी हाँ, बुध त्वचा, चमड़े का, स्किन का कारक होता है। अगर आपके जीवन में चर्म रोग होगा कि नहीं होगा ये जानना हो तो बुध की स्थिति को सबसे पहले विचार किया जाता है। बुध की स्थिति कैसी है, अच्छी है, मजबूत है तो आप बिल्कुल निरोग रहेंगे, त्वचा संबंधी कोई रोग नहीं रहेगा। बुध आपका पीड़ित है, 6 8 12 में बैठा, तो त्वचा संबंधी कोई ना कोई बीमारी होगी। अब कितना पीड़ित है इसी पे निर्भर करता है कि कहीं कोढ़ तो ना हो जाए। तो जिसने भी सही उत्तर दिया, शुभकामनाएं, बधाइयां। अब देखते हैं कौन है वो जो हमसे बात करेगा। हेलो, हाँ पूजा,
हेलो। हेलो।
हाँ, हेलो
हेलो। हाँ
जी पूजा जी,
हाँ पूजा बोल रही हूँ।
पू, पूजा जी, शिरादित संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ jyotish disha से।
अरे गुरुजी, कोटि कोटि प्रणाम आपको।
बहुत आशीर्वाद पूजा, बधाई हो, आज भाग्यशाली बन गई आप।
Thank you गुरुजी, मुझे बहुत खुशी हो रही है आपसे बात करके।
हाँ, कहाँ से बात कर रही हैं पूजा?
मैं भीलवाड़ा से बोल रही हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, भीलवाड़ा राजस्थान से आप हैं। अभी भीलवाड़ा,
भीलवाड़ा से थोड़ा सा दूर सुरास एक गाँव है।
अभी कल मैं आ रहा था जयपुर से तो भीलवाड़ा बीच में पड़ा था।
अच्छा, उससे थोड़ा सा दस किलोमीटर अंदर है सुरास गाँव, गिरिजा के पास में।
हाँ, INDORE अभी। अच्छा चलिए, बहुत खुशी है। और आप बिल
हाँ गुरुजी, बहुत खुश हो रही हूँ मैं आपसे बात करके।
हाँ, मुझे भी अच्छा लग रहा है। आप बिल्कुल बेहतरीन, आप आपने रिप्लाई किया है कि त्वचा संबंधी जो बीमारियां हैं, चर्म रोग का कारक वो बुध के कारण होता है। आप
हाँ गुरुजी, ये वीडियो मैंने आपकी अभी भी कुछ महीनों से मैं देख रही हूँ, तो ये वीडियो देखी थी मैंने, इसलिए मुझे लगा कि बुद्ध ही सही हो सकता है।
अच्छा जी बिल्कुल। क्या करती हैं आप पूजा?
कुछ नहीं गुरुजी, अभी तो घर पे ही हूँ, पढ़ाई करके बैठी हूँ, समझ में नहीं आ रहा है आगे क्या करूँ।
अच्छा अच्छा, चलिए हम आपकी
बहुत मतलब नींद नहीं आती मुझे, बहुत टेंशन, पता नहीं पूरी रात सपने से आते हैं, कुछ समझ भी नहीं आता, नींद भी पूरी नहीं होती।
अच्छा, तो आप अपने विषय में ही जानना है आपको, डेट ऑफ बर्थ बताइए पूजा।
हाँ गुरु हाँ गुरु जी, मेरे बारे में जानना है। दस नवंबर नाइन्टी थ्री।
जी। दस ग्यारह नाइन्टी थ्री।
हाँ गुरु जी।
टाइम बताइए।
टाइम सुबह के साढ़े छह से सात के बीच में।
सुबह छः से सात के बीच में, साढ़े छः से।
हाँ गुरु जी।
कहाँ का जन्म है? भीलवाड़ा का ही?
हाँ, भीलवाड़ा का ही है गुरु जी।
चलिए अब पूछिए आप क्या जानना चाहती हैं मेन।
गुरु जी मुझे ये जानना है कि मुझे छोटी छोटी बात पे टेंशन सी हो जाती है, समझ में नहीं आता कि आगे मैं क्या करूँ। मैंने एम को
पूजा आपकी कुंडली तुला लग्न की है, लग्न में ही आपकी नीच का सूर्य बैठा है।
अच्छा गुरु
आप थोड़ा सा हट जाइए, वहां बच्चों का शोर आ रहा है, प्लीज
हाँ गुरु जी, तो
आप प्लीज हट जाइए वहां से।
जी गुरु जी, आ गई उनके साथ।
जी आप शांत जगह पे आपको आ जाना चाहिए था ना, इतना समय नहीं होता पूजा। एनीवेज, तो सूर्य आपका नीच राशि होने के कारण ही ये दोष बढ़ा है और राहु की दशा चल रही 2015 से।
ओके
तो एक बार व्यक्तिगत तौर पर कुंडली दिखा लीजिएगा और कोशिश कर लीजिए एक बार मिलने के लिए आप, क्योंकि राहु की दशा की शांति ऐसे आसान नहीं है।
अच्छा गुरु
राहु आपके सेकेंड हाउस में मंगल के साथ बैठा है, तो मरने उरने का भी ख्याल आएगा कई बार आपको।
हाँ गुरु जी, ऐसे ही हो रहा है, पूरी रात नींद नहीं आती है और पता नहीं क्या सोचती रहती है, सोचते सोचते सुबह हो जाती है, फिर सुबह से पूरे दिन थकान सी लगती है, समझ में नहीं आता है क्या करूँ।
हाँ, ये प्रेत बाधा के लक्षणों में आता है पूजा। डर भी लगेगा रात में सोते समय, क्योंकि मंगल राहु के,
डर तो गुरु जी मेरे को बहुत डर लगता है, हद से ज्यादा डर लगता है।
हाँ वो सब हमें दिख रहा है। और अब शादी हो गई आपकी?
शादी हो गई गुरु जी, अभी मेरे चार साल का एक लड़का है,
अच्छा, वही चिल्ला रहा था क्या अभी?
वो ही चिल्ला रहा है।
<laughs> पति के परिवार में, पति के परिवार में जो ससुराल आपकी है, यहाँ पर किसी की कम उम्र में मृत्यु हुई थी क्या?
उसको क्या फोन चाहिए ना चाहिए। कम उम्र में निपटे तो गुरु जी मुझे भी इतना पता नहीं।
अच्छा चलिए, पत, पत
मेरे हाँ मेरे मेरे जेठ जी है जो मतलब मेरी सासू माँ ने बताया था कि वो भी तीन या चार साल की उम्र में उनकी डेथ हो गई थी।
हाँ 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 ठीक है, खैर कोई नहीं, अभी आप परेशान मत होइए। एक बार पर्सनल नंबर पे आप कॉल करके एक बार जो है ऑफिस के नंबर पर एक बार पर्सनल APPOINTMENT आप ले लीजिए ना,
ओके गुरु जी,
क्योंकि ये बहुत बहुत ज़रूरी है ये।
ठीक है गुरु जी, मैं आपके इसी से बात करनी है अलग और आपकी नाइन नाइन वाले नंबर?
नहीं नहीं, अलग जो ऑफिस वाला नंबर है ना, जो उस पर वीडियो पे चलता है,
हाँ गुरुजी।
हाँ, तो वो बोल दीजिएगा कि गुरुजी से हमें पर्सनल APPOINTMENT चाहिए, तो वो पता चल जाएगा पूरी तरह से। और तब तक के लिए गौशाला में, गौशाला में काले तिल का दान शुरू कर दीजिए तब तक के लिए।
ओके गुरु अभी से?
हाँ
ओके गुरुजी।
ठीक है, चलिए, हमारी शुभकामनाएं हैं।
ओके गुरुजी, बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी, बहुत खुशी हुई आपसे बात करके।
फिर पर्स हाँ, फिर हम लोग पर... <laughs> हाँ नहीं, हमें भी अच्छा लग रहा। अब एक बार आप ठीक हो जाएं बस, तब और अच्छा लगेगा।
ओके गुरुजी, धन्यवाद।
चलो, श्री राधे, श्री राधे।
श्री राधे।
फिर सोच रहे मत सोचिए, आज के प्रश्न का उत्तर दिए गए नंबर पर फौरन भेज दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे हम आपसे PUNE में। कल और परसों दो दिन PUNE और फिर MUMBAI, AHMEDABAD भी आएंगे। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।